अपने बारे में कुछ बताइए, क्योंकि मैं चाहती हूँ कि आप हमारे दर्शकों को अपने बारे में बताएं इससे पहले, क्योंकि आप स्टोन पेल्टिंग में भी शामिल रहे, उसके बाद क्या हुआ, कैसे बदलाव हुआ और कहाँ यहाँ तक कैसे पहुँचे?
मेरा नाम शेख मुदस्सिर है। मैं पहले एक फार्मर स्टूडेंट पेल्टर हुआ करता था, आज मैं एक एजुकेटर हूँ। आज मैं एक स्कूल चलाता हूँ जिसमें हम बच्चों को फ्री एजुकेशन देते हैं। जो भी अनप्रिविलेज्ड जो स्टूडेंट होते हैं और जो ऑर्फेंस हैं उनको हम फ्री एजुकेट करते हैं। तो हमारा जो मकसद है वो ये है कि जो आने वाली जनरेशन हो उनका जो
यूईएम जयपुर एक आदर्श लक्ष्य है। भावी छात्रों के लिए अच्छी नौकरी, भविष्य के लिए तैयार कौशल के साथ अच्छी शिक्षा।
फ्यूचर है वो ब्राइट हो और वो अपनी माँ बाप के लिए जो ख्वाब है वो पूरे करे और जो अपने नेशन को आगे बढ़ाए।
आपने पत्थर उठाए तो पहले पत्थर क्यों उठाया वो बताइए, और फिर मैं ये भी समझूंगी आपसे कि फिर छोड़ा क्यों, पहले उठाया क्यों?
उठाया इसलिए कि इकोसिस्टम कुछ ऐसा बनाया गया था, अगर उस इकोसिस्टम में कोई भी इंसान आ, मतलब रहे और वहाँ वहाँ से जो परसेप्शंस वो नैरेटिव्स निकलते थे, ओबियसली उसमें कोई नोबेल प्राइज़ लेने वाला नहीं निकलता। इकोसिस्टम में कुछ ऐसा था कि उस इकोसिस्टम में जो भी आता था, जो भी बातें बताई जाती थी।
आप, आप किसको मानते हैं उस इकोसिस्टम को बनाने के लिए जिम्मेदार कौन है?
एब्सोल्युटली पाकिस्तान। हाँ, एब्सोल्युटली पाकिस्तान।
नहीं, लेकिन पाकिस्तान तो यहाँ नहीं था ना, यहाँ कौन उस इकोसिस्टम को बढ़ा रहा था?
उनको उनके जो एजेंट्स होते थे जो नैरेटिव्स को प्रमोट करते थे, चाहे वो कोई भी जगह होती थी, उनके एजेंट्स जिनको पैसे मिलते थे उस चीज़ के।
और आपने छोड़ा क्यों फिर?
फैक्ट्स पता लगे, सच्चाइयाँ पता लगी जो पहले पता नहीं थी।
लेकिन अब जब छोड़ दिया है तो क्या, क्या मैसेज है आपका यहाँ के जो युवा हैं उनके लिए, यूथ के लिए?
मेरी मैसेज ये है कि अपनी अपने ज़िंदगी को आबाद करें, अपने लोगों के लिए काम करें, अपने नेशन को आगे बढ़ाएं। और सिर्फ यूथ्स के लिए जो मेरी सबसे बड़ी मैसेज होगी वो ये कि अपने माँ बाप के ख्वाब पूरे करें, उसके ऊपर फुल हंड्रेड परसेंट एफर्ट्स लगाए। बाकी जो भी आपको कोई नैरेटिव आप तक पहुंचा रहा है उसको एनालाइज करे, एनालिसिस उसके ऊपर करे, रिसर्च उसके ऊपर करे।
खुद सोचें, खुद सोचें। लेकिन, लेकिन, लेकिन इसमें जो पॉलिटिकल पार्टीज़ यहाँ पर रहीं, क्योंकि हम चुनाव में खड़े हैं तो इस वजह से मैं राजनीतिक दल जो यहाँ पर थे, जो पॉलिटिकल पार्टीज़ थी, उनका कितना योगदान है, उन्होंने क्या किया कश्मीर में जो हालात जो बने थे उन हालात के लिए और उनको बेहतर करने के लिए, या ख़राब ही किया उन्होंने?
एब्सोल्युटली हाँ, वो हैबिट बेहतर करने के लिए तो नहीं नहीं बेहतर करने के लिए तो उनका बिल्कुल भी रोल नहीं है। मैं आपको मैं एक नॉन पॉलिटिकल बंदा, एक कॉमन बंदा हूँ, जो मैं रियलाइज़ करता हूँ, मैं कोई मतलब वो आंखें बंद नहीं करूँगा सच्चाइयों से। मेरे लिए मैटर ये करता है कि अगर पिछले साल या Farooq Abdullah के जो टर्नओवर था या nc का या congress का, उसमें आप देखें किलिंग्स कितनी हुई। मेरे लिए अगर मेरा जवान बचता है और उसके बाद जो किलिंग्स जो इन्होंने सरदार जी ने बोला और लोगों ने क्लैप्स भी इनके घर से कोई मारा नहीं है शायद। मेरे लिए सबसे बड़ी अचीवमेंट है कि आज की डेट में किसी किसी इंसान की लाश उसके घर नहीं जाती है, किसी बच्चे की आंखें नहीं चली जाती है।
ये, ये बड़ी बात है, देखिए ये बड़ी बात है। यहाँ के युवा उत्साहित हैं, हम देख रहे हैं जिस तरह का पार्टिसिपेशन चुनाव में है, लोकतंत्र के महापर्व में।
आप तो पहले इस कंफ्यूजन से बाहर आ जाएं।
जब आप स्टोन पेल्टिंग की बात करते हैं तो यहाँ के बहुत सारे नौजवान जो हैं वो जेलों में हैं। वो कौन से स्टोन पेल्टर है जिनको आप जेल भेज रहे हैं? और जिन जो पहले पत्थरबाजी करते थे, अगर वो तब गलत है तो अब उनकी शाबाशी और वाहवाही क्यों हो रही है? और हमारे जितने भी नौजवान आप देखेंगे मैक्सिमम जो है वो इस वक्त जेलों में पड़े हुए हैं। जो 2010 में मुलविस पाया गया, 2024 में उसको उठाकर अरेस्ट किया जा रहा है।
ये बताइए कि ये कहा जा रहा है कि अमन शांति है, यही अगर होगा तो युवाओं के लिए अच्छा माहौल बन जाएगा, आपके मुताबिक ऐसा है?
सबसे पहले हम तराना हिंद को एक बार उनकी चंद लाइनों को याद करेंगे। सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा, हम बुलबुले हैं इसके, ये गुलसिता हमारा। ये फरमाया है हज़रत अल्लामा इकबाल रहमतुल्लाहि ताला अजमईन ने। मैं इसको बोलता हूँ अगेंस्ट बर्बाद गुलिस्तान करने को एक ही उल्लू काफ़ी था, हर शाख पे उल्लू बैठा हो, अंजाम गुलिस्तान क्या होगा।
नहीं, सारे दल, सारे सारे नेता ही जिम्मेदार हैं इसके।
सारे दल इसके जिम्मेदार हैं।
आपका नाम क्या है?
हमने नकारा है इन सब दलों को, हमने अपने युवाओं को मौका दिया है, हम जमहूरियत के साथ हैं, हमने मौका दिया है युवाओं को मैदान में आने का।
आपका नाम क्या है?
हम उनके वोटर भी रहेंगे, उनके सपोर्टर भी रहेंगे। हमारे लिए वो ज़रूरी है जो एक विजनरी लीडर हो, जिसका विजन हो, जिसका ये ख्याल हो कि हम तरक्की और विकार के साथ हैं।
युवाओं के साथ हैं हम, बदलाव के साथ हैं, ट्रेडिशनल पार्टीज के साथ नहीं।
ये हमेशा कहते हैं कि हम युवाओं के युवाओं के साथ, आज तक किसी युवा को इन्होंने मौका नहीं दिया। अब जब युवा खड़ा हो गया मैदान में तो अब सब उसे जलने लगे कि ये क्यों खड़ा हो गया। ये युवाओं को खड़ा होने ही नहीं देते हैं, आगे आगे चलने ही नहीं देते।
लेकिन इस बार तो खड़े हैं बहुत इंडिपेंडेंट कैंडिडेट्स हैं, बहुत सारे लोग युवा हैं जो आ रहे हैं।
अब युवा युवा के साथ है, हम युवाओं के साथ है, अब हम इन नेताओं के साथ नहीं है, इन अस्सी साल के बूढ़ों के हम साथ नहीं है। हम हमें आगे युवा होना चाहिए, हम युवा का साथ देंगे जो हमारे हमारे लिए काम करे, जो हमारे लिए खड़ा हो।
कश्मीरी लाल वोरा जी, क्या हालात जस के तस हैं? किस पैमाने पर देखा जाना चाहिए नया कश्मीर का जब दावा किया जाए तो उसे किस पैमाने पर आप देखते हैं?
मैं तो ये कहूँगा कि ये अमन अमन करते हैं, अमन से पेट तो भरता नहीं, महंगाई का नाम नहीं लेते, बेरोजगारी का नाम नहीं लेते। उसके बाद ये कहते हैं डेवलपमेंट, पुल बनाने, सड़कें बनानी सरकार का काम है, ये हर सरकार करती आई है। अगर ये फोर लेन सिक्स लेन अगर वाजपेयी जी का प्रोजेक्ट था तो दस साल मनमोहन सिंह ने आगे चलाया, मनमोहन सिंह जी ने, उसके बाद मोदी जी चला रहे हैं। और जो उनके उन्होंने जो बनाया था वो मजबूत है, ये जो बना रहे हैं एक बारिश में जा रहा है। अभी एक फ्लाईओवर बनाया, मैं पढ़ रहा था आज फेसबुक पे, चौवालीस करोड़ रुपया बनाने में लगा है और बावन करोड़ रुपया उसको दोबारा गिरा के बनाने में लगेगा। ये कौन सी डेवलपमेंट है? ये तो लोगों के पैसे की बर्बादी है, सिर्फ अपने लोगों को फायदा पहुंचाने के लिए।
आरती, बड़ा उम्मीद है लोगों को इंडिपेंडेंट कैंडिडेट से, युवाओं से।
यही बहुत खुशी की बात है कि नए युवा सारे लोग बाहर आ रहे हैं और असली सत्ताओं के बारे में जानते हैं कि उन्होंने क्या क्या झंडे गाड़े हुए हैं यहाँ पे।
क्या होगा? क्योंकि ये भी तो कहा जा रहा है ना इंडिपेंडेंट्स के लिए, एक एक जो पॉलिटिकल नैरेटिव है वो ये कि ये इंडिपेंडेंट आखिर में जाकर सरकार बनवा देंगे किसी की, उनका समर्थन कर देंगे, यानी किसी बड़ी पार्टी के साथ ही आप जाएंगे आखिरकार, तो फिर बदलेगा क्या? बदलेगा तो कुछ नहीं।
देखिए देखिए जब यूथ आएगा ना, यूथ की एक पावर है, उसको आज की डेट में यूथ को साथ ही चलना है। जो ये जानते हैं कि हमारे साथ क्या हुआ, हम ट्रिपल पीएचडी पढ़े हुए हैं तो हमें जॉब नहीं मिली, तो वो लोग अपना खुद जनरेट करेंगे और बैठेंगे, बात करेंगे कि किस पार्टी के साथ या किस गवर्नमेंट के साथ हमें जाना है। ये डिसाइड पूरे यूथ करेगा।
इनके साथ कैसे होगा, सरकार कैसे बनेगी? ये तो दिखाई दे रही है कि सब कुछ बटा हुआ दिखाई दे रहा है।
बिल्कुल जी, सारा बटा हुआ दिखाई दे रहा है। आप देख लीजिए, अगर आप आ, कश्मीर डिवीज़न की बात करेंगे तो हर हर ज़िले में, हर कॉन्स्टिट्यूंसीज में बरमाट पड़ी है, सिर्फ इंडिपेंडेंट कैंडिडेट इतने हैं। अगर दो तीन पार्टी
आप लोगों के खिलाफ इतना गुस्सा क्यों है जो ट्रेडिशनल पार्टीज हैं?
नहीं नहीं, हमारे खिलाफ कोई गुस्सा है ही नहीं।
नहीं, वो कह रहे हैं सारे लोग जिम्मेदार हैं जो हालात हैं उसके लिए,
आप आप बात आप बात मेरी सुन लीजिए। सत्रह सत्रह कॉन्स्टिट्यूंसीज ऐसी है जहां पर BJP ने अपने कैंडिडेट को फील्ड नहीं किया है, तो वहां पर इंडिपेंडेंट्स को लगा दिया है। ये A party, B party, C party, ये उनके कहने पर वहां लगे हुए हैं। इसमें मैं मानता हूं कि हर एक इंडिपेंडेंट BJP का स्पॉन्सर नहीं है। ये BJP ने अपनी एक नई टीम बनाई है, एक नई पौध बनाई है, ताकि अगर जम्मू में कल को उनके बीस पच्चीस या तीस सीटें आती है, कल वो हुकूमत बनाएंगे।
ये उनका प्लान भी है।